नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं, आज हम लोग एक नॉवेल को डिस्कस करने वाले हैं, the Old Man And The Sea. CGL के सिलेबस को अगर आप देखोगे तो आपको चार नॉवेल पढ़ने हैं, क्लियर। अर्नेस्ट हेमिंगवे का आपको Old Man And The Sea पढ़ना है, the Painter of Sign R K Narayan का पढ़ना है, the Power and the Glory Graham Greene का, और फास्टिंग फिस्टिंग अनीता देसाई की। तो एक नॉवेल अनीता देसाई का हो चुका है जो मैम ने क्लास ली थी, और आज मैं Old Man And The Sea का क्लास लेने वाला हूँ। तो चलिए हम लोग अर्नेस्ट हेमिंगवे की the Old Man And The Sea को देखते हैं। One of the most important novel है जिनको आपको समझना है, जानना है, और इनसे कैसे प्रश्न पूछे जाएंगे उनका भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको ध्यान से मेरे साथ अंत तक बने रखना है और चीज़ों को ध्यान से समझना है। कॉपी पेन अपने पास रखना ताकि छोटी-छोटी चीज़ों को आप राइट डाउन कर सको। तो देखना, the Old Man And The Sea is a novella written by Ernest Hemingway, clear. इनको किसने ने लिखा है? अर्नेस्ट हेमिंगवे ने लिखा है। और and first publish in 1952। Publication की बात की जाए तो उन्नीस सौ बानवे में इसको पब्लिश किया गया था। और it is one of Hemingway's most famous work, is considered of classic of American literature. कहा जाता है कि अमेरिकन लिटरेचर में इस नॉवेल को one of the most famous work माना जाता है, one of the most prominent work भी इसको कहा जा सकता है, क्योंकि इस वर्क के लिए उन्हें बहुत ही सम्मान मिला था। और, अ, बहुत सारे, अ, प्ले और, उम, बहुत सारे मूवीज़ भी, अ, बनाने का प्रयास इसमें किया गया, इसमें काम किया गया, छोटे-छोटे इसमें शॉर्ट स्टोरीज़ बनाए गए, छोटे-छोटे प्ले बनाए गए, अ, बच्चों के लिए, ताकि इनसे उनको मोरल मिले। क्लियर। इस स्टोरी के बाद हमें मोरल भी मिलता है जो हम लोग आगे देखेंगे। It won the Pulitzer Prize for fiction in 1953। कह सकते हैं कि काल्पनिक कहानी है और जिसके लिए पुलिट्जर प्राइज भी इनको मिला था। कब? उन्नीस सौ तिरपन में। उन्नीस सौ बावन में उन्होंने इसको लिखा और उन्नीस सौ तिरपन में इनको इसके लिए प्राइज भी मिला। और कह सकते हैं कि, आ, इसके लिए आपको सकते हैं Hemingway being awarded the Nobel Prize in literature. उन्नीस सौ चौवन में इस वर्क के लिए लिटरेचर के क्षेत्र में इनको नोबेल प्राइज भी मिला। तो ये बड़ा ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, तो आपको इसको ध्यान में रखना है। क्लियर। अगर हम बात करें आगे, the story revolve around an again Cuban fisherman name Santiago. अगर आप देखोगे एक कैरेक्टर है सैंटियागो, ओके, एक ओल्ड मैन है जिसकी कहानी यहाँ पे, who has been experience long streak of bad luck in catching fish. कह सकते हैं कि एक ऐसे इंसान की कहानी है जो चौरासी दिनों तक, उम, मछली पकड़ने तो जाता है बट एक भी मछली पकड़ नहीं पाता है, है ना। और अंत में वह मतलब वह हिम्मत नहीं हारता है, पचासवें दिन एटी फाइव डेज में उसको एक मछली मिलती है और फाइनली वह उस मछली को पकड़ने में सफल हो पाता है कि नहीं हो पाता है, इसी को हम लोग इस कहानी में जानने और समझने का प्रयास करेंगे। क्लियर। तो हमारा मेन प्रोटोगोनिस्ट कह सकते हैं कि सैंटियागो है जो एक ओल्ड मैन है, और ओल्ड मैन क्या कर सकते हैं, वह फिशरमैन है, जो उसका काम क्या है, वह मछली पकड़ने का काम करता है। क्लियर? उसका हर दिन काम है कि समुद्र में जाना है, मछली पकड़ के लाना है। लेकिन बैड लक कह सकते हैं कि लगातार चौरासी दिनों तक वह कोई भी मछली पकड़ नहीं पाता, लेकिन फिर भी वह हिम्मत नहीं हारता है और वह 85 डेज़ में एक मछली को पकड़ लेता है, लेकिन वह भी उसको आ, वापस लेकर नहीं आ पाता, जो कि हम लोग स्टोरी में आगे जब बढ़ेंगे तो समझेंगे। क्लियर? चलिए अभी हमने कैरेक्टर की बात की तो तीन चीज़ें यहाँ तीन चीज़ें यहाँ निकल कर आया। इस वर्क के लिए उनको पुलिट्जर प्राइज़ मिला था 1953 में, नोबेल प्राइज़ भी 1954 में इनको मिला। क्लियर? और set in the waters of the coast of Havana Cuba. अब कह सकते हैं हवाना क्यूब की यहाँ पे इसको सेट किया गया है, है ना। और आगे हम लोग देखेंगे कि एटी फिफ्थ डेज में इनको फाइनली क्या मिला, इनको फाइनली है सो एक मछली मिलती है। क्लियर? और इन्होंने अपने आप को जो ये मानते थे कि मैं बहुत अनलकी हूँ, लेकिन इसको लकी में इन्होंने सिद्ध कर दिया। क्लियर? आगे अगर हम लोग देखेंगे the majority of the novel focus on the Santiago struggle against the marlin. अब आप कह सकते हैं कि इनको जो मछली मिलती है एटी फाइव डेज में, एटी फाइव मतलब पचासवें दिन में, तो उस मछली का नाम मर्लिन है। His physical exhaustion and the relentless challenges posed by the fish, Santiago maintain a deep respect for his adversary. He finds solace in his connection. कह सकते हैं कि मर्लिन जो मछली रहती है इसको ये पकड़ते हैं और पकड़ने का बहुत प्रयास करते हैं, लेकिन आ, जो बोट जिससे वह उसको खींच रहे थे तो उससे क्या होता है कि इसकी ब्लड निकल जाती है और कह सकते हैं कि ब्लड निकलने से से जो शार्क मछलियाँ होती हैं वो आ जाती हैं और इनका स्केलेटन को बस छोड़ती है, बाकी सारे इसके आ, मांस को खा जाती है, क्योंकि बहुत हेवी रहता है, यह कितना भी खींचने का प्रयास करता है लेकिन उस मछली को बाहर नहीं निकाल पाते। और फाइनली वह उसके पास जो भी हथियार रहते हैं बहुत सारे शार्क मछलियों को मारने का भी प्रयास करता है, लेकिन अंत में क्या होता है कि वह उसको सिर्फ मर्लिन का स्केलेटन, बस उसका कंकाल को लेकर के वह खींच करके बोट से वापस समुद्र के किनारे लेकर के आता है। और कह सकते हैं कि उसमें इसके स्पिरिट को दिखाया गया, मतलब वह मर्लिन को तो पकड़ कर नहीं ला पाया, लेकिन जब वह मर्लिन के कंकाल को लेकर के जब वापस आता है तो इतनी बड़ी कंकाल होती है कि आसपास के लोग उसको देख कर के आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि लगता है कि सैंटियागो ने शार्क मछली का शिकार कर लिया है। बहुत वाहवाही भी होती है, लोग बहुत तारीफ भी करते हैं, लेकिन कह सकते हैं कि वह मर्लिन को पकड़ने का खूब प्रयास करता है, लेकिन फाइनली वह उसको पकड़ नहीं पाता है। क्यों? क्योंकि जब उसको वह खूब खींचने का प्रयास करता है, उसके पास जैसे आप नाव में देखना कि जो चाबुक जिसको चलाया जाता है नाव आगे पीछे बढ़ाने के लिए, आ, <clears throat> तो उससे उसको मारने का भी प्रयास करता है। जब शार्क मछलियाँ आ जाती हैं उसके पास कुछ लोहे के औजार भी रहते हैं जिससे वह शार्क मछलियों को मार देता है, क्योंकि खींचने के चक्कर में इस जब इसको खींच नहीं पा रहा था तब कोई कुछ हाँ चलाता है, जिससे क्या होता है कि मर्लिन से ब्लड निकल जाता है। क्लियर ना? Throughout the battle Santiago demonstrate his determination, resilience and unwavering spirit, refusing to give up. लेकिन वह कभी भी मतलब उसको पकड़ने के समय वो गिव अप नहीं करता, मतलब वो पूरा प्रयास करता है कि हमको मर्लिन को पकड़ना है। क्लियर ना? लेकिन वो फाइनली पकड़ तो उसको पूरा मांस के सहित नहीं ला पाता है, जो मैं पिछले भी बताया। After an arduous struggle that last for days, Santiago eventually manages to harpoon. Harpoon कर सकते हैं कि जो नाव को खेदने के लिए यूज किया जाता है। But the fish too is massive to be brought aboard his skiff insists. Santiago secure the marlin's carcass to the side of his boat and being his journey back to shore. कर सकते हैं कि उसका क्या है, बस उसके खाली स्केल्टन को लेकर के वो आता है। और Santiago valiantly fight off the shark using his harpoon and makeshift weapons. जो जो उसके वेपन्स उसके पास थे वो क्या करता है, शार्क मछलियों से लड़ने के लिए उस वेपन्स को यूज करता है, हारपून का यूज करता है, लेकिन वह आ, उसको बचा नहीं पाता है, है ना। The Old Man And The Sea explore theme of resilience, determination and the human struggle. मतलब कह सकते हैं कि नेचर और ह्यूमन के बीच के स्ट्रगल को यहाँ पे बताया गया है, है ना। कैसे हम इंसान हैं सो नेचर से स्ट्रगल करते रहते हैं। मतलब फिशरमैन सेंटियागो है, उसका काम है कि हर दिन मछली पकड़ के लाना है, उसको बेचना है, जीवन यापन करना है। लेकिन कभी-कभी ऐसा लाइफ में हो जाता है कि वह खूब सारा हर दिन जा रहा है, दूर दूर तक जा रहा है अपने नाव को लेकर के, लेकिन बैड लक बोलिए कि वह एक भी मछली पकड़ नहीं पाता। The novella has been widely praised for its simple and powerful writing style. मतलब जब आप इसके टेक्स्ट को पढ़ोगे तो बड़ा ही आपको अच्छा लगेगा। मैं इसका शॉर्ट समरी भी आपको पीडीएफ के फॉर्म में आपके साथ डिस्कस करूंगा, क्योंकि आप पूरे टेक्स्ट को पढ़ने का ज़रूरत नहीं है, आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को जानना है। लेकिन अगर आपके पास समय, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आपको ज़रूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि नोबेल प्राइज़ जब अगर इनको इस वर्क के लिए मिला है तो आप समझ सकते हो कि इनकी राइटिंग स्टाइल, इनका वे ऑफ इसके स्टोरी टेलिंग, और बहुत सारे इन्होंने नेचर्स, बहुत सारे थीम्स को, बहुत सारे कोट्स को इन्होंने ऐड ऑन किया है। क्लियर ना। Vivid description of the sea, इन्होंने समुद्र के बारे में बहुत सारी चीज़ें के बारे में बताई है, ह्यूमन स्पिरिट के बारे में यहाँ पे डिस्कस किया है। अगर हम कैरेक्टर लिस्ट की बात करें तो सेंटियागो तो हमारा फर्स्ट कैरेक्टर ही है, the old man of the novella's title. Santiago is a Cuban fisherman who has had extend run of bad luck. Despite his expertise he has been unable to catch a fish for 84 days. कह सकते हैं कि 84 डेज तक वह कोई भी फिश नहीं पकड़ पाता। और the he is he was a hero of the novel, क्योंकि यह नोवेल का हीरो भी था, है ना। और कह सकते हैं the marlin, Santiago hooks the marlin which we learn at the end of the novella. मतलब उसको मर्लिन मछली को पकड़ता है लेकिन उसको बाहर खींच के नहीं निकाल पाता क्योंकि बहुत बड़ी मछली होती है। फाइनली जब शार्क इनके मर्लिन के सारे मांस को खा जाता है तो इसके स्केल्टन को लेके के लेकर के वह वापस आता है।
क्लियर ना। और कह सकते हैं कि 18 फीट था। On the first afternoon is fishing because of the marlin great size, बहुत बड़ा साइज था। Santiago unable to pull the fish in and the two became engage to kind. और कह सकते हैं कि यह संघर्ष मतलब 50वें दिन में पकड़ता है, लगातार 2 दिनों तक के इन लोगों के बीच में संघर्ष चलते रहता है। मतलब ऐसा नहीं कि सेम डे पकड़े, मतलब 2 दिनों तक ये प्रयास करते रहता है कि मर्लिन को हमको क्या करना है, वापस बाहर निकालना है, बट वह निकाल नहीं पाता है। क्लियर ना। और कह सकते हैं कि यहाँ पे आगे हम और बात करेंगे कि मैनोलिन, मैनोलिन एक लड़का भी है जो कि, अ, एक यंग बॉयज है, है ना। और Merlin is a Santiago's apprentice and devoted attendant. कह सकते हैं मर्लिन एक, मैनोलिन एक कैरेक्टर आपको मिलेगा इस नॉवेल को जब आप पढ़ोगे, जो यह एक यंग लड़का है जो, अ, सेंटियागो के पास फिशिंग सीखने के लिए जाता है। इसके पेरेंट्स इसको बोलते हैं कि देखो वह तो लकी आदमी नहीं है, देखो चौरासी पच्चे अब उसका एटी डेज से ऊपर हो चुका है, वह कोई मछली पकड़ के नहीं आ रहा, तुम उसको तुमको क्या सिखाएगा, तुम क्यों उसके पास जा रहे हो। इसके पेरेंट्स को मना करते हैं, बट ये क्या करता है कि अपने पेरेंट्स की बात को ना मानते हुए भी वह बहुत डेवोटेड था वह, और वह सेंटियागो के पास जाता था, उसके हाउस होल्ड वर्क में एक मदद करता था, है ना, उससे बॉल बेसबॉल के बारे में बातें करता था, क्लियर ना, और बहुत सारे उसके बारे में काम भी कर देता था। और, अ, वह जानता था कि मेलोनिन हमको सिखाएगा। और इसके पेरेंट्स बोलते थे कि तुम क्या करो, सेंटियागो की जगह और बहुत सारे फिशरमैन हैं उसके पास जाओ और तुम फिशिंग सीखो, बट उसके पास जाने से कोई फ़ायदा नहीं है। Manolin parents have forced the boy to go out of a different fishing boat. Manolin, uh, however, still care deeply for the old man, to whom he continued to look as a mentor. उसको मेंटर मानता था कि नहीं यही है। His love for Santiago is unmistakable as the two discuss baseball. वे लोग आपस में बेसबॉल के बारे में बात करते हैं। The young boy recruits help from villagers to improve the old man's impoverished condition. कह सकते हैं कि बड़ा डेवोटेड था, मतलब ऐसे कम लोग मिलते हैं कि जो एक असफल आदमी है उसके साथ सीखने जा रहा है, लेकिन इसको उम्मीद था कि यही एक मेरा मेंटर है, मुझे फिशिंग सिखाएगा, क्योंकि यह एक एक्सपीरियंस आदमी, ओल्ड आदमी, इसको और लोगों की अपेक्षा ज़्यादा नॉलेज है। क्लियर। और what is the name of the character in the Old Man And The Sea. मैंने प्रीवियस ईयर से कुछ क्वेश्चन उठाए जो सीजीएल से रिलेटेड, मतलब मैं झारखंड के सीजीएल की बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन सेंट्रल लेवल के सीजीएल जब होते हैं या प्रीवियस ईयर में अदर स्टेट में, तो किस तरह से Old Man And The Sea से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मैंने उनको आपके लिए लेकर के आया है। तो देखोगे what is the name of the man character the Old Man And The Sea, तो आपको मैंने बताया कि सेंटियागो क्या है, हमारा प्रोटोगोनिस्ट है। कोई भी अगर नॉवेल आप पढ़ोगे, ड्रामा पढ़ोगे, तो उसके हीरो को प्रोटोगोनिस्ट कहा जाता है। तो सेंटियागो हमारे इस, अ, नॉवेल के the Old Man And The Sea के हीरो हैं। क्लियर। और अगर हम बात करें where is the story set, तो हम कह सकते हैं कि यह स्टोरी हमारा कहाँ है, हवाना क्यूबा में ये सिचुएटेड है। What is a Santiago profession, fisherman, writer, sailor, farmer, तो ये फिशरमैन थे। What is a Santiago ultimate goal in the story, to catch a giant marlin, to win a fishing competition, to retire from fishing, to become a sailing champion. तो वह एक बड़ी मछली पकड़ना चाहता है, क्योंकि वह जान मतलब वो उसका उद्देश्य ही रहता था कि हमको जाना है और मछली पकड़ के लाना है। How long has it been since Santiago caught a fish? Forty days, eighty four days, one hundred days, one twenty days. तो आपको याद रखना चाहिए कि एटी फोर डेज तक वह कोई मछली नहीं पकड़ पाया था और एटी फाइव डेज में उसको मर्लिन मिली थी, बट मर्लिन के साथ भी उसको टू डेज तक संघर्ष रहा, लेकिन वह गिव अप नहीं किया, उसको पकड़ के लाने का प्रयास करता रहा। बट फाइनली शार्क सारी खा गई, क्योंकि इसके हार्पून से उसको चोट आ गया था और उससे ब्लड निकल गई थी, और ब्लड के आ, स्मेल से शार्क आ गई और शार्क ने उस शार्क से भी बचाने का इसने खूब प्रयास किया, लेकिन तब तक इसके स्केल्टन को छोड़े बाकी सारी मांस को खा गए। और उसको जब वापस लेकर के आता है तो लोग इस उतने बड़े स्केल्टन को देख करके, कंकाल को देख करके आश्चर्यचकित हो जाते हैं कि अरे सेंटियागो लगता है कि शार्क मछली को पकड़ लिया था, और कब आज तक कोई भी फिशरमैन वहाँ पे इस तरह की मछली को पकड़ नहीं पाए थे। तो भले वो मांस को लेकर के नहीं आया, लेकिन लोगों के बीच में उसकी छवि बड़ी अच्छी बन गई और लोग उसके जो उसको डीमोटिवेट करते थे, जो उसको बोलते अरे क्या तुम कर रहे हो, तुम तो पकड़ के ही नहीं ले पा ला पाते हो, तुम तो कैसे मछुआरे हो, लेकिन उसके बाद सबकी नज़र में उसका बहुत स्टेटस बढ़ गया। Who is a Santiago young apprentice and friend, उसका फ्रेंड भी था और उसके पास सीखने भी आता था, तो हम कह सकते हैं कि मैनोलिन था। क्लियर। अगर हम बात करें what type fish does Santiago catch in the story, तो हमने बताया कि मर्लिन मछली को उसने पकड़ा था। How does Santiago feel about the sea, he is afraid, he he hates, he respect and love it, he is indifferent. तो कह सकते हैं कि वह समुद्र की बड़ी, जब आप नॉवेल को पढ़ोगे तो देखना वो ना रिस्पेक्ट करता था, बहुत ही समुद्र से प्यार करता था, क्योंकि समुद्र ही उसकी रोजी रोटी थी, वहीं पे वो मछलियाँ पकड़ता था और चीज़ों को देखता था। What challenges does Santiago face while trying to catch the fish shark cutting, what challenges does stormy weather, fatigue and physical exhaustion, all the above. तो कह सकते हैं कि आ, बहुत सारा उसको स्टॉर्मी वेदर तो था, वेदर तो परेशान कर ही रहा था, बहुत सारा फिजिकल प्रॉब्लम भी उसको हुआ, क्योंकि उतनी बड़ी मछली थी, ये ओल्ड एज में था तो उसको खींच भी नहीं पा रहा था क्योंकि अकेले था। फाइनली शार्क भी अटैक कर दिए थे, तो बहुत सारे प्रॉब्लम वो फेस कर रहे थे, इसलिए ऑल ऑफ the above इसका आंसर होगा। आगे हम बात करें what is the central theme of the old man and the sea, तो कह सकते हैं the struggle between man and the nature, है ना। एंड मतलब कि यहाँ पे अगर सेंट्रल थीम की बात की जाए तो इसमें हमारा क्या है, द सेंट्रल थीम है the old man and the sea का the struggle between man and nature. कह सकते हैं कि नेचर और इंसान के बीच के स्ट्रगल को यहाँ पे बताया गया है। तो इस तरह हमने एक छोटी सी स्टोरी को जाना और समझा, मतलब कि बहुत बड़ी स्टोरी नहीं है और बहुत कॉम्प्लिकेटेड कहानी नहीं है ना। अगर आप इसको आसान भाषा में समझने का प्रयास करोगे तो नॉवेल को समरी को भी पढ़ोगे तो समझ जाओगे, और इससे बनने वाले मैं खूब सारे एमसीक्यू भी आपको करवाऊंगा। तो धीरे धीरे हम लोग नॉवेल की ओर और हर टॉपिक की ओर बढ़ रहे हैं। तो मैंने इस स्टोरी को आज समझाने का प्रयास किया है। आप क्या करोगे कि मैं इसका समरी को भेजूंगा तो आपको समरी को पढ़ना है, और अगर कभी और कुछ अगर डाउट अगर इसमें आपको आता है तो आपको फील फ्री मुझे टेक्स्ट मैसेज करने हैं। मैं इसका कैरेक्टर्स के साथ साथ इसके हिंदी और इंग्लिश दोनों समरी भी प्रोवाइड करवा सकता हूँ। क्लियर ना? आप देखना कि आपको एक अच्छी समझ विकसित होगी और हम लोग आगे नेक्स्ट ड्रामा या पोएट्री को देखेंगे और उनको समझने का प्रयास करेंगे। तो आप इस शॉर्ट नोट को बना लेना है। बाकी मैं इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस हैं मैं जब मॉक बना रहा हूँ उसमें भी पुटअप करूँगा, और आप अगर इस चीज़ को समझ जाते हो तो इससे बाहर से प्रश्न नहीं पूछेंगे, क्योंकि मैक्सिमम क्वेश्चन कैरेक्टर से रहते हैं, थीम से रहता है, स्टोरी के लाइन से रहती है। और कह सकते हैं कि नोबेल प्राइज़ मिला है तो नोबेल प्राइज़ कब मिला, कौन सा अवार्ड मिला गया मिला, ये सारी चीज़ें पूछती हैं। तो छोटी-छोटी चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है। मतलब कि अर्नेस्ट हेमिंगवे का डेट ऑफ बर्थ, उनकी मृत्यु कब हुई है, आप उसको भी अगर देख लोगे तो आपके क्वेश्चन बाहर नहीं जाएंगे। तो आपको सेक्शनल टेस्ट भी देना, देखना कि मैंने सारे नोबेल ड्रामा पोएट्री के जितने भी राइटर हैं उसका सेक्शनल टेस्ट लगभग 10 से 15 क्वेश्चन ऐप में मैंने अपलोड करवा दिया, तो आप उसको ज़रूर बनाने चाहिए। मतलब अभी आपसे नहीं भी बनेंगे तो वरी नहीं करना है, जब आप सारे टॉपिक को जब मैं कवरअप करवाऊंगा तब आप देखना कि आपके सारे क्वेश्चन बनने लगेंगे। तो चलिए हम लोग नेक्स्ट लेक्चर के साथ फिर आपसे मिलेंगे। आपको अपना स्टडी ध्यान लगा के करना है और कोई भी अगर डाउट रहे तो फील फ्री आपको आ, आप मुझे पूछ सकते हो। क्लियर? चलिए, थैंक यू.